अस्सलावु अलेकुम उमीद करता हूँ आप सब दोस्तों का शुक्रियादा करता हूँ जो मेरी वीडियो बड़ी दिचस्पी से दिखते हैं आज मैं आपके लिए बनाने जा रहा हूँ गोट का दंपुक जिसको खड़ी कबा भी कहा जाता है या सालिम भी कहा जाता है या फुल गोट की रेसिपी भी कहा जाता है जो के खड़े जमीन के अंदर बनाया जाता है अक्सर ये बलोचिस्तान या कबाईली लाकों में बनाया है जो कि मैं आज आपको बना के दिखाऊंगा और इसका पूरा प्रोसेस बनाऊंगा कि किस तरह यह चीजे बनती हैं और इसमें क्या-क्या चीजे रिक्वाइड होती हैं इस गोट को बनाने के लिए तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मिरे पास काफी हैं मैं एक एक करके आपको चीजे भी बताऊंगा कि क्या-क्या चीजे रिक्वाइड होती हैं आप गर बैठे किस तरह दंपुक या खड़ी कबाब बना सकते हैं एक गोट होगा अगर आपके पास है 15-16 केजी का गोट होना चाहिए 10-12 मा की एज में हो तो जादा प्रिफेरबल होता है अब मेरे पास यह गोट है 15-16 केजी इसका लाइव वेट है और इसका जो मीट निकलेगा फ्लेच वह 8-9 केजी के दरम्यान होगा अब मैं आपको बताऊं क्या नाइफ को तेज करने के लिए होती है अक्सर आप देखते हैं कसाई इससे तेज़ करते हो उसके बाद हमारे पास यह वैल होती है कहीं से भी आपको किसी भी अच्छे जनरल स्टोर से foil मिल जाती है उसके बाद हमारे पास यह wire है यह wire भी easily आपको hardware की shop से मिल जाएगी यह जब हम goat को hang करेंगे उसमें pole के अंदर या उसमें pipe के अंदर तो उसको भानने वक्त के काम आएगी और जब तयार हो जाएगा तो उसके वक्त काटने वगे cutter plus हमारे काम आएगा इसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ यह pipe है gas का pipe है यह इसको आपको hardware की shop पर easily available हो जाता है यह 10 feet का यह 8 feet का अगर आपके पास pipe हो तो बिलकुल suitable इसको अब अच्छी तरह धो लें उसके बाद यह भी आपके काम आएगा और इसके बाद मेरे पास यह नीचे जो है तीन की चादर है बिलकुल यह भी समझ लें 10 feet की है लंभाई में यह आपके पास 10 feet की हो यह 8 feet की हो तो यह भी बिलकुल best है उसके बाद मेरे पास कुछ लक्डिया हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा कि किस किसम की लक्ड़े होनी चाहिए जहां आप एक डंपुक बना सकते हैं तो आपको तक्रीबन जैसे यह में आपको नजर आ रहे होंगी कि यह छोटी स्टार लक्ड़े हैं जो बिल्कुल पत्ली टैनियों में होती है छोटी यह आग जलाने में काम आएंगी इससे जिस तरह आग जलेगी तो उसके बाद हमने यह जो फट्टे टाइप की लकड़े होती हैं जिसमें फट्टे होते हैं थोड़ी सॉलिड लकड़ी होती है यह हम बठ्टी के अंदर डालेंगे ताके जल्दी हीट पकड़ ले बठ्टी और जल्दी उसमें गरम हो जाए क्यूंकि बठ्टी हम गरम करेंगे उसके बाद ही प्रोसेस स्टार्ट हो उसके बाद जब बठ्टी गरम हो जाएगी घंटे डिट के बाद हमने यह वाली लकड़ें डालनी है जिसमें आग बनानी है और इससे आग लगेगी और जब इसके आग ड्राय होगी इसके कोईले बनेंगे तो फिर हमारा प्रोसेस स्टार्ट होगा और उसके कोईले बनने के बाद जब हम पूरा उसमें गोट को बठ्टी के अंदर डालेंगे और उसके उपर ये शीट रखेंगे जो मैंने आपको दिखाई टीन की चादर उसके उपर हमने ये 2-3 लकड़ें जला के रखने हैं ये बिल्कुल हार्ड लकड़ें होती हैं और काफी हैवी होती है डाई से 3 के जी इस लकड़ी का वजन होता है ये 2-3 लखने आपको चाहिए होगी उपर जलाने के लिए और जब ये लखने जल जाएंगी तो उसके बाद हम देख सकते हैं या कोईले आपको नजर आ रहे हैं ये बिल्कुल कोईला है असानी से इसली अविलबल हो जाता है कहीं भी आप होंगे तो आपको कोईला बिल्कु ये भी बताता चलू अब जैसे आप मेरे बैक साइट पर देख रहे हैं कि ये 8-9 kg इसका गोश्ट होगा सौरी लाइव वेट इसका 15-16 kg है इसका जो गोश्ट होगा वो 8-9 kg होगा तो उसके लिए हमें चाहिए सिर्का सिर्का ये आपके सामने है ये सिर्का आपको डालना ह इसमें 8-10 kg के दर्मियान आपको सिर्का चाहिए होगा उसमें 6 kg आपको नमक चाहिए होगा और 6 kg अद्रक लस्टन का पेश, 6 kg कच्छा पापीता और आपको 4 kg कच्छी पॉडर चाहिए होगा और इसके बाद 8 kg आपको तिका बोटी जो मसाला होता है वो आपको चाहिए बताऊँगा कि किस तरह बनती है और इसकी जगा भी आपको दिखाऊँगा और वो जो आपको बड़ा थाल नजर आ रहा है ये मेरे स्क्रीन पे ये थाल के अंदर हम जब बकरा पूरा काटेंगे तो इसको बिलकुल साबिद इसके अंदर डाल देना उसमें हमने मैरिनेट क करके इसको स्थाल के अंदर रखना है और उसके बाद फिर हमने जो प्रोसेस करना है वो मैं आपको बताऊँगा ये हमारे पास पाइप है इसमें हमने इसको हैं करना है यूं करके इसके पूरे बकरे को और उसके बाद ये जो मैं आपको वायर दिखाई इससे हम लोग ने बांद देना है इस वाहरो से और फिर इसको हमने जो जगा बनाई है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ उस जगा पर मैं आपको लेकर चाहता हूँ उस जगा पर हमने इसको हैंग करके अंदर प्लेस करना है तो आईए मैं आपको जगा भी दिखाता हूँ अच्छा वियूर्स बिल्कुल असान है अगर आपके पास जगा हो और आप समझते हैं कि एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं यह आप देख सकते हैं यह आमने तीन फुट का खड़ा इसमें खोद दिया है और बिल्कुल छोटी सी भी अगर आप जगह हो तो उसमें भी आप कर सकते हैं या मेरे स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा या तीन फुट का खड़ा है और देट बाए यह विद्ध होनी चाहिए और लेंथ इसकी जो है डेप्ध इसकी जो है तीन फुट होनी चाहिए और जो इसकी लंबाई है वह 5.5 फीट होनी चाहिए अब यह खड़ा हमने खोड़ दिया है अब जैसे ही प्रॉसेस स्टार्ट होगा मैं आपको बताऊंगा कि हमने बकरा काटने के बाद क्या क्या प्रॉसेस करने होते हैं फिर मैं आपको ऐसे ऐसे चीजे शेयर करता रहूंगा है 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 विए तो जिस तरह मैंने आपको बताया अभी हमने गोड़ जिपा कर दिया उसको हमने तीन गंटे मैरिनेट भी करदिया था जो मैंने आपको इंग्रीडेंस बताया थे मसाले वगयरा लगा के हमने इसको तीन गंटे तक रख दिया था अब मैरिनेट हो गी अच्छी तरह इसमें मसाल़ा इबस और जो प्रॉसेस बताया था वह जो पाइप टारों के साथ tie कर दिया है, tie करने के बाद हमने इसको hang किया, यहाँ तीन गंटे fix होने के बाद हमने इसको निकाला है marination से, और अब जो process है, मैंने आपको बताया था, कि हम foil इस पे लपेटेंगे, तो वो मैं आपके साथ अभी share करूँगा, आप देखेंगे कि अभी हम इस पे foil, इसको wrap करेंगे, जो मैंने आपको foil दिखाए थी उसको अपने pipe के साथ hold करके, और फिर इसको lap करना है, जिस तरह आपको नजर आ रहा है, और ये lap करते रहेंगे, आइससे आइससे करके, फिर उसके बाद हम इसको, जो मजीड तार हमारे पास बची है, उससे हम इसको completely pack कर देंगे, ताकि कहीं से भी अगर foil lose होती है, तो ये गोश्ट जलने से बच जाए, और उसके बाद जो मैंने आपको बताया था, जो गड़ा खोदा था, उसमें भी हमने लकड़ें डाली हैं, दो से डाई गंटे हो चुके हैं, इसमें लकड़ें जल रही हैं अभी तक, और ये जो बनावाया है, खड़ा ये घरम हो गया है, बिलकुल इसको भटी कहते हैं, तो ये भटी जो है, हमारी बिलकुल घरम हो गई है, अब इसमें 15 से 20 मिनट और हम इसको जलने कम्प्रीट जब 3 गंटे हो जाएंगे, उसके बाद बिलकुल ये गरम हो जाएगी, उसके बाद हमने ये इसको निकालना है इसका ये कोईले वगएरा निकालेंगे, उसके ओपर फिर ये हमने जो गोट है, ये हैंग करना है हैंग करके उसके ओपर यही पाइप के साथ यहां लगा कर उसके ओपर यह जो मैंने आपको शीट बताई थी यह शीट आपके सामने पड़ी है टीन की चादर यह हमने दे कर इसको मट्टी डालके पैक कर देना है जिस तरह मैं अभी गोट को अभी अंदर जब इसमें पैक करूँगा तो वो प्रोसेस भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा अभी आप देख सकते हैं प्रोपर ली इसको हमने फोईल रैप कर लिए और फोईल रैप करने के बाद भी हम इसको जो वायर है या जो तार है उसके बाद पिर से हम एक इसको ट्विस्ट देंगे एक बार सही तरह बादेंगे ताके यह जलने से बच जाए व्यूर्ज अब प्रॉपर इसको फॉइल लग गई है और प्रॉपर इसको सरी तरह पैक कर दिया गए है और इसमें से जो आग थी या जो कोईले वगएरा थे वो भी निकाल दिये गए है और अब आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल खाली हो गई बट्टी इसमें सिर्फ हलकी लेयर है कोईलों की बाकी जो में आग के कोईले वगएरा थे वो सारे हमने निकाल दिये हैं लगड़ें भी निकाल दिये अब यह आप देखेंगे प्रॉसेस जो होगा अब यह इसको रखेंगे वहीं पर बट्टी के अंदर और उसके बाद इसके उपर शीट देंगे और उसके उपर फिर यह जो कोईलों की तेया है यह उपर दी जाएगी आप देख सकते हैं कि अब इसको आपको बिल्कुल स्ट्रेट रखना है दोनों लेवल होने चाहिए ना जादा आगे हो ना जादा पीछे हो आप देख सकते हैं बिल्कुल एग्जैक्ट इन्हों ने रख लिया है अब इसके उपर यह शीट देंगे और शीट देने के बाद यह सीधा जो कोईले आपको जलते वे नजर आ रहे हैं इनकी जो लेयर है यह उपर उस शीट के उपर देदेंगे और उसके बाद इनके जलने के बाद जो मैंने आपको लखड़यें दिखाई थी वह आपको दोवाँ नजर आ रही हैं उसके दावा और भी लखड़यें च्यापको उसके उपर दिखाएंगे अब यह आप देख सकते हैं sheet place कर देनी है आपने इसके उपर level करनी है उसके उपर इन्होंने अब मटी से इन्होंने paste कर देना है घारा बनागे अब मैं आपको बता हूंगा घारा किस तरह बनता है तो अब यह आपके सामने अब यह घारा भी बनाएंगे और उसके बाद यह आग जो जली है कोईले जले ये प्लेस कर दिये जाएंगे अब इन्होंने प्रोसेश ये करना है ये जो मट्टी आपने निका ली है उसमें इसने कोडर और इसकी जो कोडर इसको कहते हैं बेलचा जो होता है और इस टाइप का जो जमीनों में खेती बारी में अक्सर काम आता है ये एक टूल है बहुत वैल्यूबल टूल है इससे इन्होंने मट्टी उठा के उसमें बाल्टी में डाल दिये और इसके जो पानी और मट्टी जब मिक्स होगी तो इसका घारा बनता है वो घारा इसमें पेस्ट के तोर पे लग जाएगा अब यह आप देख सकते हैं कि यह यहां आपको नजर आ रहा है यह घारा पेस्ट करते वे अब यह इसको बिल्कुल पैक कर देना है ताके कहीं से हवा न निकल सके या कहीं से लूज ना हो और यह शीट बिल्कुल उपर उसके सही बैट जाए और उसके उपर आपने मटी दे देनी है ताके फिर साइड से बिल्कुल एयर टाइट हो जाए और इसको तीन गंटे तक छोड़ना है इसके अंदर और उसके बाद फिर यह रैडी हो जाएगा गैने विवर्स दिस तरह आप देख सकते हैं कि इसको completely हमने pack कर दिया है मटी का घारा बनाकर उसको मटी और पानी को mix करके मिक्स किया उसके बाद यह बिल्कुल आप देख सकते हैं इसको paste कर दिया cabe पर paste करने के बाद का process जो है के बाद फिर से वो ही कोईले हमने इसके उपर रखने हैं और इसके उपर हमने दो से तीन बड़ी लगणें रखनी हैं जो के इस कोईलों के साथ-साथ जलेंगी जिसकी हीट भायर की जो हीट होगी उसके उपर वो जो गोश्त होगा वो पकना शिरू होगा अब आप देख सकते हैं इसको बिल्कुल पैक करने के बाद इसके उपर मजीद कोईले रख दिये गए और अभी दो से तीन जो लक्रिया मैंने आपको दिखाई थी वो उसके बाद रख दी जाएंगी अभी आप देख सकते हैं जो बड़ी लख रहे हैं आपको दिखाई थी वो दो रख दी जाएंगी इसके उपर ताके वो जलती जाएं और उसकी जो हीट है उसके नीचे ये जो हमने दंपुक बनाया है ये पक जाए अभी टाइम हो है साड़े छे बजे का साड़े छे बजे हमने रखा है तो इंशाला इसको हम साड़े नौ बजे इसको खोलेंगे फिर से और उसके बाद इंशाला तीन गंटे के टाइम पीरिड में ये हमारा दंपुक रेडी हो जाएगा लेकर इस दोरानिये के अंदर हमने ये करना है जब ये लकडी पूरी तरह जल जाएगी इसके कोईले जलेंगे तो उसमें लास्ट जो आर होगा उसमें हमने जो कोईले मैंने आपको दिखाये थे वो कोईलों की गर्माई जादा होती है बनेसबद इस लकडी की गर्माई से तो वो कोईले हमने इसके ओपर प्लेस करने है एक गंटा पहले और उसके गंटे के बाद जब कोईलों की तपिश आ जाएगी उसके बाद हमने ये open कर लेना है वियोर्स जिस तरह मैंने आपको बताया था कि अब ये इसकी आग completely dry हो चुकी है और इसके जो कोईले थे वो हमने remove कर दी है अब इसके बाद जो process है last final stage पर पहुंच गया है अब हम इसकी जो मट्टी से हमने जो घारा बनाया था वो remove करेंगे आइससे करके उसके बाद इसके जो sheet है जो team की जादर है उसको उस side से पकड़ के और उस side करेंगे जिससे open हो जाएगा और फिर जो हमारा ये दंपुक है ये आपके सामने है माशाला से अब इसको अराम से निकाल लेंगे और निकाल कर जो मैंने आपको बताया था थाल जो बाउल है हमारा उसमें हम इसको gather करेंगे और ये आप दोस्तों के सामने है तीन गंटे process complete हो चुका है साड़े छे बज़े हमने इसको place किया था अब साड़े नौ और है fix तीन गंटे के बाद अब हम इसको निकालेंगे तो viewers ये आप देख सकते हैं माशाला से हमारा ये जो दंपुक है बरबरी गोड का दंपुक आपके सामने हमने प्रूरा process किया और आपको दिखाया और आपको open करके भी दिखाएंगे किस तरह बना है और इसको cutter plus की मदद से हम लोग इसको open करेंगे जिस तरह मैंने आपको बताया था कि cutter plus की जो जरूरत पड़ेगी हमें अब ये cutter plus से हम open करेंगे और जो हमने तार से जो पे joint लगाए थे ये इसको stitch किया था तो अब वो हम open करेंगा इससे इससे करके उसके बाद आपके सामने जबरदस किसम का dumpuk ready है अब आप देख सकते हैं इसका खुबसूरत जो mouth watering जो इसका oil है वो निकल रहा है अब ये आपको open करके दिखाएंगे और उसके बाद ये इसकी जब फॉइल open करेंगे तो आपके सामने नजर आएगा अब आप व्योर्स अब हम open करेंगे बिसमिल्ला करकर और आपके सामने हमारा dumpuk ready हो चुका है अब इसकी फॉइल रिमूव करेंगे आइसससे करके और ये माशाला से काफी जबर्दस किसम की इसमें खुश्बू आ रही है और ये आप देख सकते हैं माशाला से बहुत ही टेस्टी दंपuk जो के हमारा ready हो चुका है बिलकुल dry हो गया है बिलकुल गल चुका है और आपके सामने है माशाला से अब हम इसकी फॉइल रिमूव करेंगे और इसको इसी बाउल के अंदर डालेंगे और इसको हम लोग चावल और जो सैलेट है उसके साथ सर्फ करेंगे इसी बाउल के अंदर हम प्लेस करेंगे तो व्यूर्ज हमारा गर्मा गरम बर्बरी गोट का दंपुक तयार है और अभी हम इसको फॉइल से रैप कर देंगे अभी इसका जो पुलाओ है वो उसके साथ इसको सर्फ कर दिया जाएगा पुलाओ बनने में अभी 10-15 मिनट हैं तो जिस तरह पुलाओ तयार होगा उसके बाद हम इसको सर्फ कर देंगे उमीद करता हूँ आपको आज की ये बर्बरी गोट की धंपुक बनाने की वीडियो पसंद आई होगी जिन दोस्तों ने नारिज्जो गोट फार्म यूट्यूब चैनल अभी चक्क सब्सक्राइब नहीं किया वाइकन का बटन प्रेस कर लिजिए सब दोस अपना खैल रख यूपश से था जारिज्ड़ कर दोस अपनार चारिफ इसाज लिए एसलिट वीड़ औरेस को साने दोस कर दोस आई आट रखना है सब्सक्तरा प्रेस कर दोगल स्ने अग्जूब डिएरेस को सुष्पना है जूस नहीं बहुत खवड़ डिएरेस को सुनाप्य यूब रोस